हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। पाँच मिनट में गोश्त को कैसे डिफ्रोज़ करें। अब तो बकरा ईद ख़त्म हो गई है और सभी के फ्रीजरों में गोश्त होता है। फ्रीजर में से निकाला हुआ गोश्त जल्दी पिघलता नहीं है, यानी कि खुला नहीं होता है। अब इसे हम पाँच मिनट में कैसे डिफ्रोज़ करें मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स। हमें ऐसे तो नॉर्मल गोश्त को डिफ्रोज़ करने के लिए कम से कम एक से डेढ़ घंटा लगता है। अब मैं एक तरीका बता रही हूँ। हम लेंगे गर्म पानी, दो से तीन गिलास मैं गर्म पानी ली हूँ और इसमें डालेंगे हम नमक टू टीस्पून। नमक डालकर हम पानी चेक करेंगे फ्रेंड्स। पानी हमारा ज़्यादा बॉईल किया हुआ है। हम नमक डालकर इसमें डालेंगे नॉर्मल पानी थोड़ा सा, यानी कि जो नल का पानी आता है उसे हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे और उंगली डालकर हम चेक करेंगे। हमारी उंगलियों को हम जैसे बर्दाश्त हो सके इतना ही गर्म पानी चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं और ज़्यादा ठंडा नहीं, गुनगुने से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स। नीम गर्म पानी होता है ना, उसे थोड़ा सा गर्म पानी लेंगे और इसे डाल देंगे पाँच मिनट के लिए। अब एक साइड हो गई है, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैं थोड़ा सा चेंज कर रही हूँ इसे साइड में और आप देख सकते हैं एक साइड से हमारा गोश्त निकलना स्टार्ट हो गया है। जो पानी में डूब गया था ना फ्रेंड्स, वो निकल रहा है और जो नहीं डूबा है वो गोश्त अभी थोड़ा सा कड़क है। मैं तोड़कर इसे डाल दी हूँ पानी में, यानी सारा डिप करे हैं पानी में। आपको पानी इतना लेना है, हमारा गोश्त जो भी हो जितना भी हो वो पूरा डिप हो जाए। अगर आपके पास गोश्त थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप थोड़ा सा बड़े तपेले में पानी लीजिए, चाहे बड़े से बाउल में पानी लीजिए और उसके अंदर गोश्त डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए टू टेबल स्पून और गोश्त को डिप कर कर रखिए पानी में पाँच मिनट के लिए और फिर आप चेक करिएगा। हमारा गोश्त आप देख रहे हैं खून भी रिलीज़ कर रहा है और आप माशाल्लाह ये देखिए बहुत ही आसानी से छूट जाता है फ्रेंड्स। सबसे बड़ी दिक्कत हमें यही होती है कि जब गोश्त पकाना होता है और ये जल्दी छूटता नहीं है। अब चार मिनट हो गए हैं, अब मैं एक बार फिर चेक कर लेती हूँ। अगर आपका पानी ज़्यादा ठंडा होगा ना तो थोड़ा सा पानी चेंज करिए। अगर आपका गोश्त ज़्यादा ही कड़क रहा होगा तो आप इसे एक बार पानी चेंज कर दीजिए और दूसरा पानी गर्म इसमें डाल दीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से इसे हम छुड़ा सकते हैं, यानी कि गोश्त को हम डिफ्रोज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। आपने देखा है कितने आसानी से हमने गोश्त को डिफ्रोज़ किया है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.